हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आखिर बर्फ पानी के ऊपर कैसे तैर लेता है। बर्फ जो कि इतना सॉलिड होता है पानी में डूबता क्यों नहीं है, जैसे कि और ऑब्जेक्ट्स डूब जाते हैं। तो आज इसी राज के ऊपर से हम पर्दा हटाएंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग videos देखना आपको पसंद है तो फटाफट कर दीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब, जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना भी ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि आखिर बर्फ पानी के ऊपर क्यों तैरता है, इसके पहले मैं आपको पानी का एक बहुत ही यूनिक फीचर बताना चाहता हूं। तो अगर आप किसी और सब्सटेंस को लें तो जब आप उसको हीट करते हैं तो वो एक्सपांड कर जाता है, यानी कि उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है। और जब आप उसको ठंडा करते हैं तब वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है, यानी कि उसका वॉल्यूम कम हो जाता है। लेकिन पानी के साथ बिल्कुल उल्टा होता है। जब आप उसको गर्मी देंगे तब वो सिकुड़ जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, उसकी वेपर बन जाएगी। लेकिन जब आप उसे ठंडा करेंगे तब वो जमकर बर्फ बन जाएगा और उसका वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा। तो ये एक बहुत ही यूनिक फीचर होता है जो सिर्फ पानी के साथ ही होता है, बाकी किसी चीज़ के साथ नहीं हो पाता है। तो अब चलते हैं हमारे एक्चुअल पॉइंट की ओर कि आखिर बर्फ पानी के ऊपर क्यों तैरती है। तो दोस्तों इसका जो राज है वो बहुत ही पुराने एक थ्योरी में छुपा है और उस थ्योरी का नाम है आर्किमिडीज थ्योरी। तो आर्किमिडीज थ्योरी में आर्किमिडीज ने बियॉन्सी इस टर्म का इस्तेमाल किया था। तो, अ, उसमें उसका कहना ये था कि मान लीजिए अगर कोई ऑब्जेक्ट है जिसकी डेंसिटी ये पानी के बराबर की ही डेंसिटी है या उससे थोड़ी सी ज़्यादा है, तो होता ये है कि उस ऑब्जेक्ट की जितनी डेंसिटी है उतना ही पानी वो ऑब्जेक्ट ऑक्यूपाई कर लेता है या उसको बाहर फेंक देता है और अपनी जगह उस पानी में बना लेता है। लेकिन अगर पानी ज़्यादा है तो पानी एक अपवर्ड फोर्स लगाती है उस ऑब्जेक्ट के अगेंस्ट, जिसकी वजह से वो ऑब्जेक्ट पानी के ऊपर ही तैरता रहता है, पानी में डूब नहीं जाता है। तो मान लीजिए जितना बड़ा उस ऑब्जेक्ट का सरफेस एरिया होगा उतना ही पानी वो बाजू में हटा देगा अपनी जगह बनाने के लिए। लेकिन अगर पानी भी ज़्यादा है और पानी की डेंसिटी ज़्यादा है तो पानी उसे अपवर्ड फोर्स ज़्यादा लगाएगा, जिसकी वजह से वो ऑब्जेक्ट पानी के ऊपर तैरने लगेगा। तो दोस्तों ऐसा ही कुछ आइस के मामले में भी होता है कि आइस का जो मास है वो पानी के मास के मुकाबले कम होता है, जिसकी वजह से आइस जो है वो पानी थोड़ा तो सेपरेट कर लेता है, उसमें अपनी जगह बना लेता है। लेकिन क्योंकि पानी की डेंसिटी ज़्यादा है, पानी का मास ज़्यादा है, तो पानी उसे ऊपर धकेल रखता है, यानी ऊपर रखता है पानी के ऊपर। आसान भाषा में समझाया जाए तो पानी का वजन, अ, बर्फ़ के वजन से ज़्यादा होता है, यानी कि बर्फ़ हल्का होता है, इसकी वजह से वो पानी के ऊपर आसानी से तैर सकता है। और यही जो थ्योरी है वो हमारे जहाज़ों में भी इस्तेमाल होती है। तो आप, आपको यही सवाल आता होगा कि इतने बड़े-बड़े जो जहाज़ हैं वो पानी के ऊपर कैसे तैर लेते हैं। खैर, इसके बारे में भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यही जो बियॉन्से की थ्योरी है, इसके बेसिस पर ही हमारे जहाज़ भी पानी के ऊपर तैर सकते हैं। तो दोस्तों, अब आप जान चुके होंगे कि बर्फ आखिरकार पानी के ऊपर कैसे तैर पाती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, इसमें से कुछ इन्फॉर्मेशन आपने गेन की है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा।